कैसे हो सब? अब स्ट्रेटिग्राफी में आगे बढ़ेंगे। टर्जरी रॉक्स हम कर रहे थे। टर्जरी में ए, मैंने बताया भी था कि इओसीन करेंगे आगे। फिर इओसीन के बाद इसमें क्या रह गया है? इओसीन के बाद इसमें एक और तरह का सीन रह जाता है और फिर उसमें दो तीन और रह जाते हैं और उसके बाद हमारी स्ट्रेटिग्राफी ख़त्म, ठीक है। तो EOCENE ROCKS की बात करते हैं। जब क्रिटेशियस पीरियड ख़त्म हुआ तो वाइड स्प्रेड मरीन रिग्रेशन हुआ, यानी कि जो जल में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स थे उनका खात्मा हुआ, बहुत बहुत ज़्यादा हुआ, ठीक है। Ammonites, coralloid, lamellae branch, lamellae branch में रुडिस्टे, ये सब खत्म हुए, ठीक है। फिर stratigraphic gap with erosion unconformity was formed, stratigraphic gap बन गया क्योंकि खत्म हो गए। That separates Cretaceous और टर्जरी फॉर्मेशन, जो क्रिटेशियस और टर्जरी फॉर्मेशन को सेपरेट करता है, ठीक है। देख लो भाई, बड़ा गंदा सा लिखा हुआ है, तो tertiary T E R T I A R Y और फॉर्मेशन की स्पेलिंग तुम्हें आती है। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें EOCENE ROCKS की, तो अपर पार्ट जो है absent due to Himalayan upheaval, जो हिमालय में जो उतनी तबाही हुई उसकी वजह से इसका अपर पार्ट बिल्कुल साफ हो गया। और जो बाकी का बचा कुचा है वो माउंटेनस बेल्ट जो, जो है Sindh, Balochistan, Kashmir, Shimla hills, Himalayan foot hills जो हैं वहाँ पर ब्रह्मपुत्र गॉर्ज और असम अराकन रीजन में ये फैले हुए थे। Eocene of Sindh and Balochistan, सबसे पहले हम करेंगे Eocene of Sindh and Balochistan. ऐसे इसमें कितने हैं? ऐसे इसमें हैं टोटल चार, ठीक है। तो सबसे पहला Eocene of Sindh and Balochistan. सबसे पहली बात इनके जो नोटिस करने की है, ध्यान देने की, वो है मरीन ओरिजिन के हैं वही है, ठीक है। अब यहाँ पर फॉर्मेशन है, ये लिथोलॉजी है, ये एज है, ठीक है। तो सबसे पहले है इसमें रानीखेत फॉर्मेशन जो कि साढ़े छः सौ मीटर का है। इनकी लिथोलॉजी देखी जाए तो इसमें लाइमस्टोन्स हैं, शेल्स हैं, सैंडस्टोन्स हैं with coal seams, coal seam मैंने बताया रखा है क्या होता है, और लिग्नाइट बेड्स, ठीक है। और ये है एज देखी जाए तो इनकी lower, lower to sorry lower Eocene की है, ठीक है। अब देखो जो रानी खे रानी कोट है ना, रानी कोट फॉसिल्स हैं हमारे कार्डिटा ब्यूमोंटी बेड्स जो डेक्कन ट्रैप्स के हैं, डेनियन या अपर क्रेटेशियस एज के हैं, उनके ऊपर ये लाई करता है। और इसमें फॉसिल्स कौन से आ जाते हैं, ठीक है, रानीखेत में फॉसिल्स आते हैं हमारे foraminifers, nummulites, nummulites planulatus, corals Stylina, echinoids में हेमिएस्टर, सायोफाज्मा एंड गैस्ट्रोपॉड्स, ठीक है। फिर इसके ऊपर है हमारा एक अनकन्फर्मिटी, अनकन्फर्मिटी के ऊपर है लाकी।
लाकी फॉर्मेशन जिसकी थिकनेस हज़ार मीटर के लगभग है। इसमें देखो हमारी लिथोलॉजी में शेल और लाइमस्टोन और कोल सीम्स हैं। इसकी एज है मिडिल इयोसीन, ठीक है। लाकी को तीन हिस्सों में डिवाइड करा गया है, ठीक है, लोअर, मिडिल, अपर। लोअर में है मैटिंग शेल्स जिसमें लाइम स्टोन्स और शेल्स आते हैं। मिडिल में है Dungham lime sandstones, sorry Dungham lime stones, ठीक है। और अपर में है Ghaziz, Z G H A Z I J beds, Ghaziz beds, जिसमें क्ले, सैंडस्टोन, लाइमस्टोन, जिप्सियस क्ले वगैरह हैं, ठीक है। लाकी में बात करें तो इसमें फॉसिल्स हैं फोरामिनिफर्स। फोरामिनिफर्स में न्यूमुलाइट्स, एकेसियस, एगिनॉइड्स में एकिलो, एकिनोलैम्पस, एकिनोलैम्पस और gastropods of lower to middle Eocene age, contain oil bearing layers, इसमें ऑयल बियरिंग लेयर्स हैं। और सबसे सबसे ऊपर है हमारा इयोसीन ऑफ सिंध और बलूचिस्तान में Kirthar, Kirthar formation, thickness up to 3000 metre, nummulitic limestone और शेल यहाँ पर देखे जाते हैं। इसकी एज है अपर से मिडिल इयोसीन, ठीक है। कीर्थर फॉर्मेशन में जो फॉसिल्स हैं वो है न्यूमुलाइट्स कंप्लेनेटस और nummulites L A E V I G A T U S laevigatus, ठीक है। फिर दूसरे नंबर पे हमारा क्या आता है, ये आता भाई, फिर आता है हमारा दूसरे नंबर पे इयोसीन ऑफ शिमला, कहाँ के, शिमला हिल्स के, ठीक है। ये शिमला से नैनीताल तक फैले हुए हैं, जिनको हम सुबाथू फॉर्मेशन कहते हैं। नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट को ट्रेंड करती है इनकी बेल्ट, ठीक है। ये क्रॉल थ्रस्ट, क्रॉल थ्रस्ट तो इनको कवर करता है नॉर्थ में, और मेन बाउंड्री फॉल्ट इनको कवर करता है साउथ में, बाउंड करते हैं ये। ये शेल्स, कुछ जिप्सम और सेल और वेरी लेस लाइमस्टोन के बने हुए हैं, जिप्सम और कोल, ठीक है। ये फॉसिल्स में देखे जाते हैं न्यूमुलाइट्स अटैसियस, अटैकियस, ठीक है। ये इक्विवेलेंट है लाकी फॉर्मेशन के एज में, ठीक है। तीसरे नंबर पे आता है हमारा इयोसीन ऑफ कश्मीर, कश्मीर के Eocene occur as a narrow belt along south of Pir Panjal bounded by thrusts on both sides। दोनों तरफ से ये थ्रस्ट से बाउंडेड है, ठीक है। ये एक नैरो बेल्ट, पतली सी बेल्ट की तरह अकर करते हैं along south of Pir Panjal, Pir Panjal के साउथ वाले इलाके में। इसको दो में विभाजित किया गया है। पहला रानीकेट, रानीकोट फॉर्मेशन जो कि इसका निचला हिस्सा है, इसमें हमें चर्टी न्यूमिलिटिक लाइमस्टोन्स और एंथ्रासाइट कोल देखने को मिलते हैं। और दूसरा है छारात फॉर्मेशन, इसमें हमें न्यूमिलिटिक लाइमस्टोन, शेल्स और माल्स और फॉसिल्स में आते हैं middle to upper Eocene age के फॉसिल्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। नंबर चार पर है इयोसीन ऑफ असम, ठीक है, चार नंबर पे है इयोसीन ऑफ असम।
इसमें टर्जरी और क्वाटरनरी रॉक्स, टर्जरी और क्वाटरनरी रॉक्स जो है माउंटेनस बेल्ट ऑफ असम और शिलोंग प्लेट्यू में अकर करते हैं, ठीक है। Poor in fossils hence difficult to correlate, fossils इनमें बहुत कम मिलते हैं इसलिए इनको कोरिलेट किसी से जोड़ना भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हम कोरिलेट कैसे करते हैं भाई, जो एक हमारा फॉर्मेशन है इसमें हमें फॉसिल मिला और कहीं दूसरी जगह फॉर्मेशन है उसमें भी वही फॉसिल मिला तो इन दोनों को हम कोरिलेट कर सकते हैं, पर जब इसमें फॉसिल ही नहीं है तो कोरिलेट कहाँ से करेंगे, ठीक है। इतना समझ आ गया। Rocks occur in two phases, इसमें जो रॉक्स हैं वो दो तरह की फेजेस में अकर करते हैं, पहली है कैलकेरियस फेजेस और दूसरी है आर्जिलेसियस और आर्जिनेशियस फेजेस। कैलकेरियस फेजेस को जो है हम जांतिया ग्रुप भी बोलते हैं। ये कहाँ पे मिलते हैं हमें, शिलोंग प्लेट्यू के साउथ और ईस्ट साइड में, ठीक है। और जो हमारे आर्जिलेसियस और आर्जिनेशियस फेजेस हैं वो हमें नाग हिल्स में मिलते हैं, जो कि वहाँ से एक्सटेंड करती हुई south, extending towards south west, ठीक है, वहाँ से एक्सटेंड करती हुई वो साउथ वेस्ट की तरफ जाती हैं मणिपुर डिस्ट्रिक्ट दिसांग में, ठीक है। इसको हम दिसांग ग्रुप कहते हैं, ठीक है। इन दोनों की एज लगभग लगभग सेम है। अब आते हैं हम जंतिया ग्रुप में, ठीक है। जंतिया मतलब कैलकेरियस फेसिस वाले, ठीक है। जंतिया की बात करें तो ये लंगपर फॉर्मेशन जो है दनिया की, उसके ऊपर कंफर्मेबली लाई करते हैं। इसमें नंबर वन पे आता है थेरिया फॉर्मेशन, तीन में विभाजित करा गया है इसे। थेरिया जो है लोअर पार्ट है, सबसे निचला पार्ट है इसका, थिकनेस इसकी 100 मीटर है और बेड्स हैं इसमें sandstone containing thin coal seams. इसमें कोई फॉसिल देखने को नहीं मिलता है। एज है अपर क्रिटेशियस से लोअर इओसीन। दूसरे नंबर पे है सिलहेट लाइमस्टोन, ये फॉरेमिनाफर्स लाइमस्टोन्स के बने हुए हैं, सैंडस्टोन्स के बने हुए हैं। इसकी थिकनेस है 600 मीटर। चार होरिजोन्स हैं इसमें जो कि किससे सेपरेटेड है, उन चार होरिजोन को अलग, अलग करते हैं सैंडस्टोन के बेड्स। ये लोअर रानीकोट से जुड़ा हुआ है, अपर का ये किस किस से जुड़ा हुआ है, लोअर रानीकोट से, अपर रानीकोट से, लाकी और Kirthar formation of western India, ठीक है। फॉसिल्स इसमें है फॉरीमिनी, फॉरीमिनी फेरो और न्यूमलाइट्स थैलिकस, ठीक है। फॉरीमिनीफर्स में सॉरी है न्यूमुलाइट्स थैलिकस और एसिलिना पेपिलाटा डिस्कोस, डिस्कोसाइक्लिना, ठीक है। तीसरे नंबर पे है कोपाली फॉर्मेशन, इसकी थिकनेस है 380 से 800 मीटर, इसमें सैंडस्टोन और सेल्स हैं। फॉरेमिनाफेरा में है, foraminifera of upper Eocene age इसमें देखने को मिलते हैं। फिर आता है हमारा दिसांग ग्रुप, नंबर चार में दिसांग ग्रुप।
ये अपर क्रिटेशियस से are upper Cretaceous EOCENE rocks. Disang group में हमारे अपर क्रिटेशियस EOCENE rocks आती हैं अरकन माउंटेन्स की। थिकनेस है इसकी तीन हज़ार मीटर, ठीक है, जिसमें बेड्स ऑफ आर्जिलेसियस और आरिनेशियस रॉक्स देखने को हमें मिलती हैं, ठीक है। रॉक्स जो है इसमें स्प्लिंटेरी और फॉसिलिफेरस सेल्स और सैंडस्टोन्स, ठीक है। तो अब देखूँ मैं ज़रा फॉसिल्स में इसमें आ जाते हैं फोरामिनिफर्स जो कि अपर इओसिन एज के हैं और अपर पार्ट में पाए जाते हैं। Both group are of same age. Economic minerals की बात करें तो वह है कोल, लाइमस्टोन, क्ले, पेट्रोलियम, ठीक है। तो बस इतना ही था EOCENE rocks में, ठीक है। अब मिलेंगे अगली वीडियो में।